दोस्तों इंडियन मार्केट में अब हैचबैक्स एंड सीडन की डिमांड कम हो गई है, क्योंकि अब लोगों को एसयूवीज पे ज़्यादा पसंद आती है, एसयूवीज को लोग ज़्यादा प्रीफर करते हैं। लेकिन अभी हाल जो चीपेस्ट एसयूवी की सेगमेंट है, जो कि विटारा ब्रेजा और टाटा नेक्सॉन वाली सब कॉम्पैक्ट एसयूवी, उनकी प्राइस साढ़े सात लाख रुपए से शुरू होकर पंद्रह लाख तक की रेंज में जाती है। लेकिन कई मेरे भाइयों का ये सवाल रहता है कि हमको छः या फिर पाँच लाख का बजट है हमारा, लेकिन हमको एक चाहिए एसयूवी। तो दोस्तों इसी वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। दो हज़ार इक्कीस एक ऐसा साल होने वाला है जिसमें आपको हैचबैक के प्राइस में आपको एसयूवीज मिलने वाली है। दो एसयूवीज लॉन्च हो रही है, पहली Tata H B X slash टिमेरो, जिसके ऊपर मैंने दो डिटेल वीडियो बनाए हुए हैं। आपको उन वीडियो का लिंक आपको लास्ट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये वीडियो देखने के बाद आप वो वीडियो भी ज़रूर से देख लेना। और दोस्तों जो नेक्स्ट टॉपिक, जो नेक्स्ट कार और हमारा आज का मेन टॉपिक Hyundai की A X one S U V. ये हैचबैक की प्राइस में आपको बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट लेवल के फीचर और एक एसयूवी मिलेगी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आपको सारी डिटेल्स मिल सके। दोस्तों मेरा नाम है VISHV JAIN और स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए वीडियो में। चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट कर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में Hyundai अपनी एक A X one S U V को लॉन्च करने वाला है। अब ये जो ए एक्स वन नेम है ये इसका कोड नेम है। टीमेरो का नाम पहले टाटा HBX था, जो एच बी एक्स था वो कोड नेम था, वैसे इसका कोड नेम है ए एक्स वन। इसका अभी तक रियल नेम शो नहीं हुआ है, जब भी रियल नेम आएगा तब मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। दोस्तों अभी जो स्पाइड इमेजेस है उससे हम इसके थोड़ी डिटेल्स के बारे में जानेंगे। तो अभी जो आपको स्क्रीन में आ रहा होगा उससे ये पता चलता है कि फ्रंट में आप अगर देखेंगे तो इसमें इसके अंदर भी आपको वेन्यू और क्रेटा के जैसे स्प्लिट हेडलैम्प फंक्शन मिलेंगे, जिसके अंदर आपको डी आर एल्स ऊपर मिलेंगे और जो मेड हेडलाइट का यूनिट होगा वो नीचे की साइड बम्पर में इंटीग्रेटेड होगा। यहाँ पे Hyundai venue जैसा ही आपको फ्रंट लुक मिलेगा, लेकिन इसका बोनेट एरिया, इसकी ग्रिल्स एंड बम्पर को रीडिज़ाइन कर दिया गया होगा। अगर आप इसके टायर की साइड देखेंगे तो थोड़ी थोड़ी आपको इमेज इसमें टायर भी दिख रहे होंगे, तो लगता है कि ये इसका टॉप वेरिएंट है, क्योंकि इसके अंदर आपको डुअल टोन शेड में आपको टायर्स मिलते हैं। ये पंद्रह से लेके सोलह इंचज़ के टायर होंगे और ये बहुत ही ज़्यादा वेल परफॉर्म करेंगे। अगर आप थोड़ा ऊपर की साइड में आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इसके अंदर डुअल टोन रूफ रेल्स भी है, जो कि सिर्फ फंक्शनल नहीं है, ये सिर्फ एक शो के लिए है, इसके अंदर आप सामान लोड नहीं कर सकते। लेकिन रियर की साइड में आपको शार्क फिन एंटीना भी दिख रहा होगा। जैसे Hyundai अपनी सभी गाड़ियों के साथ best in segment and first in segment feature introduce करता है, वैसे भी Hyundai अपनी इस माइक्रो एसयूवी के साथ first in segment and best in segment feature introduce करेगा। जैसे कि पहला फीचर तो आपने देख लिया होगा कि इसके ऊपर शार्क फिन एंटीना दिया गया है। अगर हम रियर की बात करें तो दोस्तों ये आप एक स्पाइड इमेजेस देख रहे हैं। के लिए इसके ऊपर जो कपड़ा चढ़ाया गया है उसके लिए ज़्यादा तो कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन रियर से वेन्यू जैसा लुक नहीं होगा, एक टोटली रीडिज़ाइन लुक होगा। एल ई डी टेल लाइट्स आएंगे, rear wiper with washer, rear defogger, reverse parking camera के साथ साथ रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाएंगे। यानी फीचर लोडेड तो ये गाड़ी होने ही वाली है।
अगर दोस्तों हम बात करें इंटीरियर की, तो जो पहला एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो प्राइस रेंज में आने वाले हैं, जो आपको वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगा, उसके अंदर आपको लेदर सीट्स बिल्कुल ही नहीं मिलेंगी। यहाँ पे जो जो फीचर्स आपको वेन्यू से कम मिलेंगी वो आपको बता देता हूँ। लेदर सीट्स नहीं मिलेगी, एयर प्यूरीफायर नहीं मिलेगा, लेकिन जो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट इन सेगमेंट या फिर फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर होंगे कि rear A C vents, wireless charger, mirror link जैसे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। अगर हम ओवरऑल बात करें तो चलिए शुरुआत करते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील से। स्टीयरिंग व्हील आपको मल्टी फंक्शनल मिलेगा जो कि टिल्ट होगा, यानी आप इसको ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकेंगे लेकिन आगे पीछे एडजस्ट नहीं कर सकेंगे। इसके ऊपर आपको इंफोटेनमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर के कंट्रोल मिलेंगे। बात निकली है तो मैं बता देता हूँ, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको डिजिटली मिलेगा, सेमी डिजिटल मिलेगा, जैसा कि आपको Hyundai की वेन्यू में देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो ये भी एक नए डैशबोर्ड लुक के साथ आएगा। इसके अंदर आपको एट इंचेस की डेस्कटॉप टच स्क्रीन मिलेगी। दोस्तों आपको आई ट्वेंटी या फिर क्रेटा वाली टेन इंचेस की स्क्रीन नहीं मिलेगी। यहाँ पे आपको छोटी सी एट इंचेस की टच स्क्रीन मिलेगी जो कि ब्रिलियंटली वर्क करेगी। ये सपोर्ट करेगी Android Auto, Apple CarPlay, navigation और Hyundai की मिरर लिंक। अंदर Hyundai के ब्लू लिंक यानी कनेक्टेड कार फीचर्स नहीं आएंगे। इसकी प्राइसिंग थोड़ी कम रखी गई है कि ये सेगमेंट की गाड़ी है जिसको कम प्राइस हैचबैक के सेगमेंट में एक S U V चाहिए, उनके लिए ये गाड़ी बनाई गई है। अगर बात करें इसके डैशबोर्ड डिज़ाइन की, तो ओवरऑल एक अच्छा एंड प्रीमियम डैशबोर्ड डिज़ाइन होगा। कहीं से भी ये गाड़ी चीप क्वालिटी की आपको नहीं लगेगी। अगर बात कर लेते हैं हम इसके ग्लव बॉक्स की, तो यहाँ पे आपको फर्स्ट इन या फिर best in segment cooled glove box मिलेगा और एक फर्स्ट इन सेगमेंट जो फीचर मिलेगा वो है इसका वायरलेस चार्जर। यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग पैड्स भी मिल जाएंगे इसके टॉप एंड वेरिएंट में। यहाँ पे आपको five to six speed manual and six speed या फिर I am T automatic transmission मिलेंगे। इसके अंदर आपको I am T यानी क्लचलेस मैनुअल का भी ऑप्शन साइड से मिल सकता है। अगर बात करें इंजन ऑप्शन की, तो यहाँ पे one litre one point two litre turbo charge and one point two litre natural aspirated petrol engine side से इसको दे सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों आपको मैनुअल ब्रेकिंग मिलेगी, स्लाइडिंग आर्मरेस्ट मिलेगा जिसके अंदर थोड़ी सी स्टोरेज होगी। यहाँ पे दोस्तों आपको सेफ्टी की बात कर ले तो two airbags with two airbags, A B S with E B D, corner stability control, brake assist जैसे कई फीचर्स मिलेंगे। यहाँ पे आपको rear parking camera, rear parking sensor, central locking, rear child lock, rear power window lock जैसे कई सारे फीचर्स मिल जाएंगे। रियर में आपको टू एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे और एक आर्मरेस्ट मिलेगा with with two cup holders. तो दोस्तों फीचर के मामले में ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा बड़ी होगी, फीचर्स लोडेड होगी। अगर बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग की, तो दोस्तों इसके अंदर आपको साढ़े चार से लेकर साढ़े आठ लाख तक की प्राइसिंग देखने को मिलेगी या फिर सिक्स टू टेन, छः से लेकर दस लाख तक की प्राइस रेंज में आएगी।
दोस्तों ये similar to Tata H B X and K U V one double one N X T जैसी होने वाली है। लेकिन एक जो बड़ा सवाल, क्या इसमें सनरूफ आएगी कि नहीं? तो दोस्तों जी नहीं, इसके अंदर सनरूफ के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि हंड्रेड परसेंट नहीं आएगी, लेकिन बहुत ही ज़्यादा चांसेस कम हैं। तो दोस्तों यही थे मेरे कुछ रिव्यूज़ Hyundai की A X one S U V के बारे में। कोई अगर नई डिटेल आएगी तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। और आपको अगर टाटा की माइक्रो एस यू वी जो कि Hyundai A X one की कंपटीटर होने वाली है उसका वीडियो देखना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और इस वीडियो के एंड में भी उसकी लिंक मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा लगा हो तो लाइक कर देना, कोई रह गया हो तो नीचे कमेंट कर देना। अगर पर्सनली बात करनी है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना at the rate Vishv Jain vlogs. चलिए दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.
How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have.